अगर आप फर्स टाम विजिट किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक और सेर कीजिए हेलो फ्रेंड्स वेलकम एगें टू मैं चैनल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वाइफाई कॉलिंग और वीओ वाइफाई के बारे में वीओ वाइफाई क्या है और वीओ वाइफाई कैसे काम करता है वीओ वाइफाई का सेटिंग आप कैसे कर सकते हो इस वीडियो में आपको सारे जनकरे देने वाला हूँ तो चलिए वीडियो के इंट तक देखते रहिए वीओ वाइफाई इसका मतलब क्या होता है वाइस ओवर वाइफाई हम जब भी किसी को कॉल करते हैं या फिर कॉल रिसीब करते हैं तब एक नेट्रोक के थूँ होता है यह सब कॉल करना, मेसेज़ेस करना वीडियो कॉल करना, सब एक नेट्रोक के थूँ होता है मोबाईल में आपका नेट्रोक कम है तो आपका कॉल तो जाता है लेकिन आप बात नहीं कर पाते हो लेकिन अब एक नया सिस्टेम आ गया है जिससे जो कॉल है वो नेट्रोक के थूँ ना जाके वो वाई-फाई कितरो जाता है इंटरनेट स्पीड के ऊपर यह निर्वर करता है आपका इंटरनेट स्पीड अगर बहुत अच्छा है तो आप जब कोई क्लो कर रहे हो या फिर कुंद कर रहे हो वह एकदम क्रिस्टल क्लियर रहता है कोई भी इसू नहीं होता है इनके साब मान लीजिए यह जी आइक सी एक में से एक सीम आप यूज़ करते हो या दोनों सीम यूज़ करते हो लेकिन आप जब भी कॉल करने के कोशिज कर रहे हैं वहां पे नेटवर्क इसू की बज़स से आपका कॉल ट्राउप हो रहा है तब यह व्यो वाइफाई जो फीचर है यह बहुत ही काम में आता है एक जुरू भी कॉल करना चाहते हो तब भी आपका सीम एक्टिवेट रहना चाहिए और आपके सीम कार्ट में जो प्लैन है वही रहेगा सेम एज इस इनके साब माल लीजिए आपने जियो में एक रिचार्ज भावशर मिलता है आपको 129 का जिसमें जियो टू जियो है तो अगर मालीजी यह आपका रिचार्ज किया हुआ है आप जब भी कोई कॉल करते हो थ्रू वाइफाई करते हो और थ्रू वाइफाई रिसीब करते हो इससे क्या होगा आपका जो इंटरनेट स्पीड है उसे साब से आपका कॉल क्रोल्टी बहुत अच्छा जा रहा है इसका मतलब यह नहीं आप जितना मर्जी चाहिए फ्री में कॉल कर लिए क्योंकि हैर हम सोच रहे यह वाइफाई को तुरू चल रहा है तो फिर यह फ्री रहेगा नहीं फ्री नहीं होता है जो जीओ टू जीओ आप कॉल कर रहे हो फ्री रहे लेकिन अधर में आप जो आप आपको देखना पड़ेगा फिलाहल इंडिया में यह एर टेल और जीओ यह दो नेटवर्क सपोर्ट करता है वीओ वाई-फाई दुसरा आप जो फोन यूज़ करें उसमें वियो वाई-फाई का सपोर्ट है की नहीं वह फीचर है की नहीं यह आपको देखना पड़ेगा चलिए दोस्तों अब मोबाइल में आपको शो करते हैं ये वियो वाइफाई सेटिंग्स कैसे किया जाता है दोस्तों मैं इस ओप्षन को जीओ और एर्टिल दोनों सिम यूज़ कर रहा हूं जैसा कि मैंने पहरे भी बोला है इंडिया में अभी एर्टिल और जीओ ये दो नेट्वाइफाई को सपोर्ट करता है इसलिए आप मेरे फोन पर देख सकते जो नेट्वाइफाई साइन दिखा रहा है इसके साइड में ए वाइफाई का जो सिगनल वो चला गया अभी आप देख सकते खाली भोल्टी इस हो कर रहा है तो चलिए देखते हैं वीओ वाइफाई को कहां से अक्टिवेट करना पड़ता है इसके लिए आपको जाना पड़ेगा सेटिंग्स पर सेटिंग्स में जाना के बाद सिम जाते हैं तो आपको इंडिविजुल एक एक नमर पर जाके वीओ वाइफाई को एक्टिवेट करना पड़ेगा सबसे पहले चलते हैं जीओ नमर देखिए एक दम नीचे आपके यहां पर सो कर रहा है में कॉल यूजिंग वाइफाई यह मेरा भी एक्टिवेट है अब मैं मैं अगर इसको बंद कर दूँगा मेरे फॉन में जीओ का नेटवर्क टा रहा है वॉल्टी सो कर रहा है लेकिन वाइफाई कॉलिंग इस पे नहीं आ रहा है अगर मैं जीओ नंबर से किसी को फोन करूँगा तो वॉल्टी की थूरू जाएगा नेटवर्क के थूरू आप देख सकते हैं नमबर जो जा रहा है वीओ वाई-फय की तुरूर नहीं जाके डारेट नेटरो के तुरूर जा रहा है अब मैं सेम नमबर को मेरे यह यह तल नमबर से फोन करके दिखाऊंगा दोस्तो अब देख सकते हैं नंबर के साइड में यहां पे वाइफाई और कॉलिंग का बटन आपको दिख रहा है इसका मतलब यह कॉल जो जा रहा है वाइफाई के तुरू जा रहा है बहुत यह आसान सा यह सेटिंग्स हैं आप अपने फोन के सेटिंग्स में जाके जो वीडियो बसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए थैंक यू अगर आप फर्स टेम विजिट किये तो प्लीज सब्सक्काइब कीजिए वीडियो पसे नहीं तो प्लीज लाइक और सेर कीजिए